नवश्कार दोस्तों भारत के अंदर बहुत से मंदिर हैं लोगों का माना है कि मंदिरों में जाने से उनकी मुरादे पूरी होती हैं अगर मैं आपसे ये कहूं कि मंदिरों में जाने से अगर आपकी मुरादे पूरी होती हैं और इस बात पर वेग्यानिक भी आपका पक्ष लेते हैं तो आपको शायद थोड़ा सा अच्छा लगेगा तो आईए मैं आपके दोस्त नायरा आज आपको बताने वाली हूँ कि मंदिरों के पीछे वेग्यानिक रहसे किस प्रकार से होते हैं Tip No.1 सकारात्मक सोच आपने हमेशे ये महसूस किया होगा कि जब भी आप मंदिर के अंदर जाते हैं तो आपका मूट एकदम से चेंज हो जाता है आपकी सोच नेगेटिव से पॉजिटिव हो जाती है मंदिर के अंदर कई ऐसे चीज़े होती हैं जो कि हमारे अंदर पॉजिटिव एनरजी को रिलीज करती हैं जिसकी वज़े से हमारी सोच नकारात्मक से पॉजिटिव हो जाती है साथ ही साथ यदि मन में कोई शंका हो या फिर कोई सवाल हो मंदिर में जाते ही उस चीज का जवाब हमें तुरंट मिल जाता है उसका कारण यह है कि जब भी हमाई सोच साकाराप्मक होती है तो हम अच्छी चीजों को सोच पाते हैं और अपने सवालों के जवाब भी खुड़ी ढूंड लेते हैं मेरी वीडियोज को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजे तब तक मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजाज़त लेती हूँ